हेलो फ्रेंड्स, gardening recipes में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं आपका बसवराज माले। आज हम hybrid hibiscus के बारे में बात करेंगे, hybrid hibiscus के केयरिंग टिप्स के बारे में। तो फिर चलिए शुरू करते हैं। फर्स्ट केयरिंग टिप्स को तो आप जानते होंगे, मिट्टी मिट्टी को आपको पूरी भुरभुरी सी मिट्टी आपको इस्तेमाल करनी पड़ेगी। मिट्टी में आप one fourth part of one fourth आप सैंड डाल सकते हैं और थ्री फोर्थ मिट्टी डाल सकते हैं, गार्डन सॉइल कौन सी भी आप डाल सकते हैं। और कोई भी कंपोस्ट मिला सकते हैं, किचन वेस्ट कंपोस्ट और वर्मी कंपोस्ट कुछ भी आप मिला सकते हैं। ये hybrid hibiscus बहुत अच्छे से चलता है। और friends, hybrid hibiscus full season flowering करता है और फुल सीज़न ग्रोथ करता है। सिर्फ विंटर में डोरमेंसी में चला जाता है, विंटर के कुछ दिनों में वो सो जाता है, मतलब पूरी तरह से डोरमेंसी में चला जाता है। उसके लीव्स वगैरह येलो होते हैं और फ्लावर बड्स भी गिरने गिरने शुरू होते हैं, इसीलिए आप, लेकिन आपको कोई डरने की कोई ज़रूरत नहीं। वो फिर से आप सुन समर में, मतलब मार्च में वगैरह, फरवरी मार्च में अपनी ग्रोथ शुरू कर देगा। और फ्रेंड्स, नेक्स्ट केयरिंग टिप्स है कि आप उसको पानी बहुत कम दीजिए। जब उसकी मिट्टी सूखी दिखे तभी आप उसको फ्लावरिंग पानी दीजिए, तभी आप उसको फ्लावर पानी दीजिए। और आप उसको कोई भी फर्टिलाइज़र देख सकते हैं, किचन वेस्ट कंपोस्ट या कोई भी कंपोस्ट दे सकते हैं, या D A P, N P K ऐसे केमिकल भी दे सकते हैं, लेकिन केमिकल ध्यान रखिए थोड़ा सा देना पड़ेगा। और इप्सम सॉल्ट का भी स्प्रे कीजिए। और हफ्ते में या पंद्रह दिन में एक बार नीम ऑयल का स्प्रे ज़रूर कीजिए, क्योंकि hibiscus hibiscus पर मतलब मिलीबग्स बहुत ज़्यादा अटैक करते हैं और वो भी विंटर में बहुत ज़्यादा अटैक करते हैं, इसीलिए आप नीम ऑयल का स्प्रे ज़रूर कीजिए। और नेक्स्ट केयरिंग है, आपको पेड़ बुशी बनाना है तो ऊपर की टिप ज़रूर काटिए, उससे पौधा बहुत बुशी बनता है। और आप इसको कलम से भी उगा सकते हैं और हम तो अभी कलम से उगाते हैं, सीड से भी उगा सकते हैं, लेकिन हम अभी तक सीड से नहीं उगाए, हम जल्द ही सीड से भी उगाने वाले हैं। ज़्यादातर hybrid hibiscus को ग्राफ्टिंग से किया जाता है। और फ्रेंड्स, आप इसको छः से सात घंटे की धूप ज़रूर दीजिए, डायरेक्ट या इनडायरेक्ट छः से सात घंटे की धूप ज़रूर दीजिए। और फ्रेंड्स, आप इसको ओवर वाटरिंग बिल्कुल भी मत कीजिए। Hibiscus को ओवर वाटरिंग बिल्कुल भी पसंद नहीं, पानी पसंद है लेकिन ओवर वाटरिंग बिल्कुल पसंद नहीं। जैसे ही आप ओवर वाटरिंग करेंगे इसके लीव्स येलो होंगे और सारे झड़ने शुरू हो जाएंगे। तो ठीक है फ्रेंड्स, इसी के साथ आज हम वीडियो ख़त्म कर रहे हैं। प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट कीजिए और सब्सक्राइब भी कीजिए। Thank you.